आज के कारिक्रम में उच्चतर माध्यमिक पाठ्ठिक्रम के अंतरगत आज का विशय है विज्ञान की भाषा जैसा कि हम सभी जानते हैं कि भाषा के सामानित है अलग-अलग अनुशाशन के आधार पर रूप भी बदलते हैं प्रयोग के आधार पर भाषा के इन भिन्द भिन्द रूपों को जब हम अलग-अलग अनुशाशनों से जोड़ कर देखते हैं तो हम कह सकते हैं कि साहित्य की भाषा विज्ञान की भाषा और इसी प्रकार बैंक की भाषा बीमा की भाषा या अन्य अनुशाशनों की जैसे क ज्ञान की भाषा इस पर एक महत्वपूर्ण चिंतन विशय उभर कर आता है। हम जानते हैं कि वर्तमान युग सूचना का सूचना प्रोध्योगी की का युग है। संचार साधनों और माध्यमों की करांती का युग है। और ऐसे में ये जो ज्ञान विझ्ञान है ये जन सामानने तक नकेवल देश में अपितु विश्व में संचरित होता है। ऐसे में सूचना क्षेत्र की जो विभिन गतिविदियां हैं उनका विस्तार हुआ हैं। और इसके माध्यम से हमने ज्ञान विज्ञान को भी अध्यान करने समझने आदी के अवसर प्राप्त कर लिये हैं सामानने भाषा जो की बोलचाल की भाषा है और बोलचाल की भाषा में हम बहुत अपचारिक नहीं होते हैं वहाँ वयाकरन का हम बहुत ध्यान नहीं रखते हैं इसलिए जब आपचारिक भाषा की बात आती है और विज्ञान की भाषा के संदर में जब हम विचार करते हैं तो सामान्य भाषा और विज्ञान की भाषा में मोटे तोर पर अंतर दिखाई देता है वहाँ एक रूपता विज्ञान की भाषा का एक लक्षन होता है विज्ञान की भाषा में जो अवधारनात्मक शब्द होते हैं उनकी प्रधानता होती है विज्ञान की भाषा में हम द्वी अर्थी या बहु अर्थी शब्दों का प्रयोग भी नहीं करते हैं इसलिए हम दे यह तो शब्दावली की जब हम बात करते हैं तो साहित की भी शब्दावली होती है जिसको हम गलॉसरी या टर्मिनलाजी के रूप में देखते हैं लेकिन यह मीडिया की अपनी अलग टर्मिनलाजी होती है शब्दावली होती है या फिर बैंक की बीमा की अलग तरह की होती है विज्ञान की भी कई शाखाएं हैं जैसे भौतिक विज्ञान, जीव विज्ञान, रसायन विज्ञान, कृषी विज्ञान, गरी विज्ञान और इसी प्रकार अन्य शाखाएं तो भाषा में विज्ञानिक शब्दों का जब ठीक ठीक से प्रयोग, सटीक प्रयोग होता है, तो वह विज्ञान की भाषा बन जाती है. भाषा के जब हम अनेक रूपों की चर्चा करते हैं, तो हम यह भी जानते हैं, कि साहित्य में अगर साहित्यकार वो स्वतंत्र होता है कि वो है उधारन देने के लिए वो है समान उक्ती प्रस्तुत करने के लिए या वहै कालपनिक्ता का प्रयोग करने के लिए स्वतंत्र होता है लेकिन विज्ञान में भाषा को यथा संभव, सरल, विशेनिष्ट और एक अवधारना प्रधान ऐसा रखना होता है और सार्व भौमिक्ता विज्ञान की भाषा का एक मुख्य लक्षन भी होता है क्योंकि साहित्य में तो व्यक्ति सापेक्ष अर्थ लिये जाते हैं लेकिन विज्ञान में विशे सापेक्ष अर्थ होते हैं वह अर्थ सबके लिए जो भी ग्राहक है जो भी पाठक है दर्शक या शूता है उसके लिए एक ही प्रकार का अर्थ होता है और विज्यान की भाषा को हम तार्किक भाषा भी कहते हैं वो तर्क प्रधान होती है होनी चाहिए क्योंकि यदि तर्क नहीं होगा क्योंकि विज्यान में तो हम जानते हैं कि किसी भी प्रयोग की बात करें किसी भी संदर्व विशेश की बात करें तो सबसे पहले मन में यह बात आती है कि यह ऐसा है तो क्यों है इसके कारण क्या है और उन कारणों का उदाहरणों से प्रमान से उत्तर भी हमें देना होता है इस दृष्टी से हम देख सकते हैं कि जैसे जल शब्द की बात हम करें तो जल के संदर्ब सापेक्ष अलग-अलग अर्थ लिये जाते हैं अगर सामान्य जीवन में वह पानी होता है तो गनित की भाषा में वह होता है इसी प्रकार साहित में कहीं वह नीर होता है कहीं वह वारी होता है कहीं वह तोय भी होता है अंबू भी होता है तो यह साहितिकार की अपेक्षा की अनुरूब शब्द का जो सटीक चैयन और प्रयोग है वह बदल सकता है लेकिन विज्ञान में जो शब्द और शब्दावली है वह निरधारित है वह शब्दावली आयोग द्वारा बनाए गए मानक पारिभाशिक शब्दों के द्वारा ही सार्थक और संप्रेशित होता है इसलिए हम गनित के या भौतिक के या रसायन के या जीवादी विग्यान के जो अलग-अलग शाखाएं हैं उनके शब्दों पर जब विचार करते हैं तो हम यह अनुमान लगा सकते हैं कि कहीं तो वह जल जो है वह ठोस भी होता है कहीं द्रव भी होता है कहीं गैस के रूप में भी होता है तो यह व भाशा और शब्द को या शब्दावली को हम समझ सकते हैं विज्ञान की भाशा के विशे में अगर हम यह भी बात करें कि वह एक विशिष्ट अर्थ केंद्रित होती है उसका सीधा सीधा सम्मंद वैज्ञानिक खोजों से अनुसंदानों से या वैज्ञानिकों द्वारा अ विज्ञान के अंतरगत किसी भी अवांचित अनर्गल शब्दावली का प्रयोग नहीं कर पाते करना भी नहीं चाहिए वह उसका ओचित भी प्रतीत हमें नहीं होता और सबसे बड़ी बात यह कि जब हम अंग्रेजी आध्रित क्योंकि विज्ञान की शब्दावली जो है वह अंग्रेजी को समक्ष रखके उसके सम्तुल्य हिंदी शब्दों के प्रयोग से ही परिपुष्ट होती है चरितार्थ होती है इसलिए हम अनावश्यक विस्तार की संभावना उसमें नहीं देखते यथा संभव क्लिष्ट शब्द ना हो इसकी कोशिश भी करते हैं और जो वाक्य विन्यास है या शब्दावली है वह द्वी अर्थी ना हो और उसके दोहराव से भी बचने की कोशिश हम उसमें करते हैं लेकिन यदि शब्दावली निर्धारित है निश्चित है अंग्रेजी शब्द के सम्तुल्य हिंदी शब्दों का निर्मान किया गया है उसका प्रयोग हमें उसी रूप में करना होता है एक भ्रह्म सामानित है विज्ञान की भाषा के संदर में या तकनीक और प्रोध्योगी की भाषा के संदर में एक इस तरह की मान्यता बन गई कि ये भाषा कलिष्ट है ये भाषा दुरू है लेकिन वस्तुस्ति ऐसा नहीं है कलिष्ट या दुरू वस्तुत है कुछ नहीं होता कलिष्ट वय होता है या दुरू वय होता है जो हमें नहीं आता जिससे हमारा रिष्टा नहीं है परिचे नहीं है संबंद नहीं है और जब उस शब्दावली का उस भाषा का प्रयोक करते हैं बहले ही वो बात अंग्रेजी की हो या हिंदी की हो या अन्य भाषाओं की हो तो वह उनके लिए कठिन नहीं होती और विज्ञान की भाषा को जब हम जन सामाने तक ले जाने की बात करते हैं तो शब्दावली के रूप स्वरूप को तो हम नहीं बदल सकते लेकिन वाक्य विन्यास को सहज, सरल, बोधगम में बनाया जाता है उसकी कोशिश भी की जाती है तो सूचना प्रोध्योगी की भी एक विज्ञानिक्ता का विज्ञान का वहक्षेतर है जिसमें टेकनलोजी के बहुत सारे उपकरण आ जाते हैं, बहुत सारे माद्यम आ जाते हैं जैसे कंप्यूटर है, इंटरनेट है, उपग्रह आदी हैं या आजकल सोशल मीडिया के इनफर्मेशन टेकनलोजी का एक हिस्सा हैं, लेकिन इन सब को जब हम विज्ञान के प्रयोग के लिए, विस्तार के लिए, शिक्षन प्रशिक्षन के लिए आगे बढ़ाते हैं, तो निश्चित रूप से यह एक सशक्त संप्रेशनियांता के माध्यम बन जाते हैं, जैसे टेलिफोन की बात करें, जैसे रेडियो की बात करें, टेलिविजन के माध्यम से हम तरह तरह के विज्ञानिक प्रयोगों को प्रदर्शित करने की बात करें, अनुप्रयोग आदी को सीखने, सिखाने के लिए इस तरह के कारिकरमों की बात करें, तो निश्चित रूप से विज्ञान के विस्तार में साहिक होती है इसलिए विज्ञान में और सामाने भाशा में अवधारनात्मक अंतर होता है इनको conceptual words भी कहते हैं जिस शब्द के साथ एक अवधारना जुड़ी होती है उसको परिभाशत ही किया जाता है उसको अर्थ से हम नहीं समझा सकते हैं जैस इसी तरह हम देख सकते हैं कि जैसे खाने पीने में हम नमक शब्द का प्रयोग करते हैं हमने अपनी पाठ्थे पुस्तक में इनों दर्णों को देखा भी है नमक को विज्ञान में क्षार कहा जाता है और यह एक विशिष्ट अर्थ का ग्योतक शब्द है परिचायक शब् जिसको हम मैथमेटिकली या साइन्टिफिकली वैज्ञानिक रूप से हम उनको फार्मूलों के इसाब से देख सकते हैं तो यह जो प्रयोग है रसायन में शार तत्व को जिस तरह से व्याख्याइद किया गया उसे अमोनियम सलफेट के रूप में सोडियम कार्बनेट के र आर्फ मातरे हैं लेकिन प्रयोग अनुप्रयोग से जुड़ते ही विज्ञान का हिस्सा बनते ही वए अलग-अलग आयामों से जुडता ही और उनके साथ जुड़कर उसी प्रकार की अर्थ वत्ता को हमारे समक्ष लाता है इसलिए हम विज्ञान की भाषा को साहित के अंत नहीं है यह सब कुछ एक वांगमे के रूप में अगर हम देखें एक विस्तरित व्यापक साहित्य के अंतरकत अगर हम देखें तो हम कह सकते हैं कि यह सब जो हैं वो उसी का हिस्सा है लेकिन अगर साहित्य में विज्ञान साहित्य की बात करें वित्य साहित्य की बात करें या वानिजिक साहित की बात करें तो अनुशाशन अलग होता है और उसकी भाषा भी बदलती है उदारन के तौर पर जैसे हम समाचार पत्र में ही देखें कि हमें अनेक प्रकार की भाषा देखने को मिलती है जिसे खेल की भाशा अलग तरह की है जिसे बाजार की भाशा अलग तरह की है ऐसे ही वहाँ अगर विज्ञान के समाचार हैं तकनीक के समाचार हैं तो उनकी भाशा वहाँ पर बदल जाती है इसी तरह हम देख सकते हैं कि जैसे सामाने बोलचाल में एक शब्द है रफ्तार अब रफ्तार के लिए अंग्रेजी में स्पीड शब्द का प्रयोग किया जाता है लेकिन भौतिक विज्ञान में जब हम आते हैं तो यह रफ्तार गती में बदल जाती है और गती में तथा रफ्तार में तकनीकी रूप से अवधारनात्मक अंतर हो जाता है और इसी प्रकार तोरण शब्द का प्रयोग भी इसी अर्थवेंजना के लिए किया जाता है लेकिन इन तीनों के संदर्ब सापेक्ष प्रयोग अलग-अलग हो जाते हैं जैसा अवसर होता है उसी प्रकार का प्रयोग हम करते हैं जैसे गती जो है वो किसी एक समय के अंतरगत विद्देमान स्थिर गती की दियोतक है परिचायक है जिसको हम constant speed भी कहते हैं जबकि जो त्वरक है वह गती स्थिर नहीं होती अपितु गतिशील होती है परिवर्तनशील होती है जैसे किसी गाड़ी या वाहन की गती जो समय समय पर बदलती रहती है वह 30 या 40 या 50 या 60 की speed है तो वह रफ्तार हो जाती है इस तरह विज्ञान जो है वो शब्दों को संदर्व के साथ बदलता है बदलना इसलिए अपेक्षित है क्योंकि उसमें जो नहित अर्थ है उसमें जो अवधारना की अनेक परतें बैठाई गई है वो परतें संदर्व के साथ जोड़कर ही सार्थक्ता के साथ हमारे समक्ष आती है हम वनस्पती विज्ञान में देखें हम वयाकरण में देखें हम गणित में देखें तो एक ही शब्द जिसे हम मूल कहते हैं रूट कहते हैं इस मूल शब्द को आप समज सکते हैं कि यह इन अलग-अलग अनुशाशनों में जाकर अलग-अर्थका दियो तक होता है जैसे मूल से मूल भूत भी बना देते हैं मूल से हम जड़ वनस्पति विग्यान में मूल का अर्थ जड़ है जैसे पौधे की पेड़ की वरक्ष की जड़ होती है बरगदादी के पेड़ों की जड़ों की बात हम करते हैं और उसकी जड़ें बहुत दूर दूर तक फैल जाती हैं, इसी तरह वियाकरण में यह जो मूल शब्द है यह धातू के रूप में जैसे मूल शब्द क्या है, अब जल धातू से या किसी अन्य धातू से वदध धातू से जब शब्द बनते हैं, तो वहाँ पर उसको मूल तो वहां मूल का एक अलग अर्थ हो जाता है इस तरह हम देख सकते हैं कि जो सामाने जीवन में अर्थ है सामाने बाचीत में बोलचाल में किसी शब्द का कोई अर्थ है विज्ञान में यह आवश्यक नहीं है कि उसी अर्थ में उसका प्रयोग होगा तो ऐसे अनेक उधारन ह जिनको हम सामने रखकर चल सकते हैं जैसे वेग शब्द है हमारी पाठ्थे पुस्तक में इसका भी धरन हम देख सकते हैं तो वेग को हम जब मनोविशलेशन से मनोविज्ञान से जोडते हैं तो वह मनोवेग हो जाता है जब हम किसी नदी के प्रवा से जोडते हैं तो वह नदी की धारा का वेग हो जाता है। जब हम किसी शक्ति से उर्जा से जोडते हैं तो वह शक्ति का वेग, शरीर का वेग या उर्जा का वेग उस तरह से भी उसका प्रयोग कर लिया जाता है। तो यह तो हम स्पष्ट रूप से समझ सकते हैं कि पारिभाशिक शब्द विशेश पर केंद्रित होते हैं दूसरी बात कि वह संकल्पनाओं को स्पष्ट करते हैं अवधारणाओं से संबद्ध होते हैं क्योंकि एक ही शब्द में व्यापक स्तर पर अनेक संकल्पनाएं, अनेक अवधारनाएं समाहित होती हैं। इसलिए ये जो शब्द हैं, विज्ञान के जो पारिवाशिक शब्द हैं, वस्तुत है ये कृत्रिम शब्द हैं। इनको हम अंग्रेजी की तर्ज पर हिंदी में कौाइन करते हैं, बनाते हैं। और अनुआद आदी के माध्यम से या शब्दावली निर्मान की प्रक्रिया से जोड़कर हम इनका प्रयोग भी करते हैं। इसलिए विज्ञान के बहुत से शब्द यथा रूप जैसा अंग्रेजी में हैं, उसी रूप में हिंदी में स्विकार भी कर लिये जाते हैं। क्योंकि उनको हम बदल नहीं सकते हैं। कहीं कहीं जहां शब्दों के समतुल्य निर्धारित किये गए हैं, मानक बनाए गए हैं, वहां उन्हीं का प्रयोग होता है और होना भी चाहिए। एक बड़ी संस्था के इंद्र सरकार की है, जिसको हम सभी जानते हैं, विज्ञानिक एमम तकनीकी शब्दावली आयोग, जिसका गठन 1961 में संबेधानिक प्रावधान के अंतरगत किया गया था। राश्टपती जो हमारे देश की सबसे बड़ी सत्ता हैं, उनके आदेश अनुसार इस संस्था का गठन मूल रूप से ज्ञान विज्ञान और तकनीक की शब्दावली के निर्मान के लिए ही किया गया था। पूरे वैश्विक वांगमे में साहित में अगर ज्ञान विज्ञान में कोई शोध हो रही है, अनुसंदान हो रहा है, कोई नई अवधारना सामने आ रही है, तो उस अंग्रेजी में उस अवधारना को समझ कर हिंदी में उसके समतुले शब्दों का निर्मान करने के उसके प्रदे को हम देख सकते हैं उन्होंने गनित की भाषा की द्रश्टी से गनित की शब्दावली, रसाइन विज्ञान की शब्दावली, बहुतिक शास्त्र की शब्दावली, कंप्यूटर विज्ञान की जीव विज्ञान की ये जो विज्ञान की अलग-अलग पूरे वाक्य का जब हम प्रयोग करते हैं तो उसमें एक शब्द दूसरे या तीसरे शब्द के साथ आंत्रिक अन्विती से संबद होता है विज्ञान की भाषा में जो वाक्य होते हैं वो परस पर गुम्फित भी होते हैं इसलिए ये वाक्य एक दूसरे से जुड़े होने के कारण अब धारना को व्यापक स्तर पर पठनियता से जोड़ते हैं और विद्यारतियों या पाठकों या गरहकों के लिए वह सहज संप्रेशनिये बन जाती है तो इस विवेचना से हम इस चर्चा से हम यह भी समझ सकते हैं कि यह भाषा तथ्य आधारित होती है तथ्य आत्मक होती है यह भाषा शब्द और वाक्य के स्तर पर संग्शिप्त भी होती है जिसको हम to the point कहते हैं यानि अनर्गल अवांचित विस्तार विज्ञान में नहीं होता कविता में कवी या लेखक जो होता है वो कल्पना भी करता है वह एकी बात की आवरत्ती भी करता है वह वाक्यों में मुहावरे लोकोक्तियों आदी का प्रयोग भी करता है उसमें लोक संसपर्श भी ले आता है लेकिन विज्ञान में तकनीक में प्रोध्योगी की में इसकी गुंजाइश या इसकी संभावना नहीं रहती है विज्ञान की भाषा के वाक्यों में कार्य कारण संबंद महत्वपूर्ण होता है यदि हम किसी घटना का उनलेक करते हैं किसी शब्द के माद्यम से अवधारना का उनलेक करते हैं तो उसके साथ उसका तर्क उसका कारण भी जुड़ा होता है जैसे हम कहते हैं कि कहीं से अगर धुआ उठ रहा है तो फिर प्रश्ण ये उठता है कि धुआ क्यों उठ रहा है इसका मतलब है कि वहाँ पर आग लगी हुई है तो विज्ञान जो है वो कारे और कारण के अंते संबंद के आधार पर आगे बढ़ता है इसलिए उसकी शब्दावली में भी उसी प्रकार की अवधारना को हम देख सकते हैं समस्त हमारे न केवल हिंदी की बात हम करें बलके हिंदी से इतर भारतिय भाशाओं में भी इस प्रकार के अंतराश्टिय अवधारणाओं को व्यक्त करने वाले शब्दों का निर्मान होता है बहुत बार जैसा मैंने पहले कहा कि हम शब्दों को लिपेंतरित भी कर देते हैं जैसे जो निट्रोन है या मान लीजे हम पेटरोल की बात करें या मान लीजे हम डीजल की बात करें इस प्रकार की वेग्यानिक शब्दावली जैसे दवाईयों के नाम है उसमें उन दवाओं के नाम है या किसी साइंटिस्ट या वेग्यानिक के नाम पर किसी शोध का नामकरण किया गया तो उनको हम लिपेंतरित करके यथावत स्विकार कर लेते हैं उनके लिए हम जबरन कोई अनुवाद करके नया शब्द रखने की कोशिश नहीं करते क्योंकि शब्दावली आयोग ने शब्दावली निर्मान के कुछ सिद्धान्त भी बनाये हैं और उन सिद्धान्तों में एक सिद्धान्त ये भी है कि जो शब्द इस प्रकार के हैं उनके लिए समतुल्य हिंदी शब्द जबरन बनाने की आवशक्ता नहीं है हम ये भी देख सकते हैं कि जो अंतरास्ट्री शब्दावली है उनको यतावत स्विकार करने के लिए एक सिद्धान्त बना लिया गया तत्वों को योगिकों के नाम पर जैसे हाइड्रोजन है जैसे कार्बन डाइकसाइड आदी है इनको इसी रूप में स्विकार किया गया तोल आदी जैसे किलो है जैसे मीटर है लीटर है इनको भी हमने इसी रूप में स्विकार कर लिया उनके लिए हमने कोई नए शब्द नहीं बनाए इसी तरह कैलरीज हैं विटैमिन्स हैं उनको भी हमने उसी तरह से स्विकार कर लिया तो हम देख सकते हैं कि ऐसे शब्द जो व्यक्तियों के नाम पर हैं व्यग्यानिकों के नाम पर हैं जैसे मान लीजिए काल माक्स के नाम प से अगर कोई शोध हुई है तो हमने उसी रूप में उसे स्विकार कर लिया इस प्रकार हम देखते हैं कि वनस्पती के क्षेतर में प्राणी विज्ञान के क्षेतर में या भू विज्ञान आदी के क्षेतर में इस प्रकार की शब्दावली हमें मिलती है तो बहुत सारे शब बात है कि प्रतीकों को लिपी चिन्नों को विज्ञान में जिस तरह से रखा गया है हम उसी रूप में उनको स्विकार करते हैं तो बहुत अच्छी बात यह है कि विज्ञानिक शब्दों के स्थान पर हमारी भाषाओं में जो शब्द प्रचलित हो गए उन प्रचलित शब्दों को हम ये आवश्चक नहीं है अगर उसके लिए सम्तुल्य हिंदी शब्द बने हुएं तो हम हिंदी शब्दों का प्रयोग करते हैं करना चाहिए जैसे अंग्रेजी से मशीन शब्द है अब जब हम अनुवाद कहते हैं तो मशीनी अनुवाद कहते हैं यांत्रिक अनुवाद भी कहते हैं लेकिन मशीन शब्द को हमने स्विकार कर लिया जैसे इंजन शब्द है या जैसे सिगनल शब्द है जैसे टिकेट शब्द है या मीटर लीटर आदी जहां हमने अंग्रेजी हिंदी को मिलाकर भी शब्द बना लिये, कुछ शब्द आधा इंग्लिश जैसे रेल गाड़ी, तो रेल अंग्रेजी का, गाड़ी हिंदी का, उस प्रकार की शब्द भी हमने बना लिये हैं। तो यह जो भाषा शास्त्र के नियमों के आधार पर, या शब्दावली आयोग द्वारा बनाए गए सिद्धानतों के आधार पर, विज्ञान की भाषा के विस्तार और उसके आयामों का संदर्व है, यह इसलिए महत्पूर्ण है, क्योंकि विज्ञान को हम अध्यतन, विज्ञान की परिभाषा देते हैं, तो उसकी आर्बिट्रेरिनेस, यानि यादरिच्चिकता की बात भी हम करते हैं, वाषा यादरिच्चिक होती है, लेकिन यह यादरिच्चिकता विज्ञान में, साहित्य में, या अन्य अनुशाशनों में भी देखी जा सकती है, इसल कामान्य भाषा से विज्ञान की भाषा कई कारणों से अलग या भिन्न भी होती है जैसे स्रजनात्मक साहित्य में स्रजन करता साहित्यकार वह कालपनिकता के आधार पर भाषा के शब्दों का आवरत्ति के आधार पर प्रयोग भी करता है वह बार बार दोहराव भी करता है पनरुक्ती जिसे हम कहते हैं कहीं कहीं वह उसको इडियो मेटिक या नी मोहव्रेदार भी बना देता है، कहीं कहीं वह व्यक्तिनिश्ट भी बना देता है लेकिन विज्ञानिक या विज्ञान की भाषा वह ऐसा नहीं करती, उसमें उसकी गुंजाइश भी संभावना भी नहीं होती, वह प्रामानिक होती है, संक्षिप्त होती है, तरकाधारित होती है, और द्वी अर्थी नहीं होती, एक अर्थी होती है, इसलिए उसकी अभिव् होती है साहित्य में सामान्य जीवन में प्रयोग तोनी वाली भाषा में कई प्रयायवाचियों को हम रख सकते हैं यानि समानार्थियों का प्रयोग भी कर सकते हैं उसमें श्लिष्ट प्रयोग उसमें उपमा आदी के प्रयोग उसमें आलंकारिक्ता आदी का प्रयोग यह भी कर सकते हैं लेकिन विज्ञान की भाषा में पारिभाशिक शब्दावली आदी में इसकी अपेक्षा आवश्यक्ता और संभावना नहीं होती बोलचाल की भाषा में हम तमाम ऐसे में रखकर बदली भी जाती है लेकिन विज्ञान में पाठकिय अपेक्षा से भाशा नहीं बदलती वह तो अवधारना के साथ पाठकियता के रूप में पाठक तक जब पहुंचती है तो पाठक को उसे समझना होता है उसे तालिकाओं से उसे आरेखों से उसे तमाम भी हो जाए इसी तरह विशे क्षेत्रों की भाशा के आधार पर विज्ञान की भाशा में अंतर आता चला जाता है विज्ञान में भी अनेक शेत्र है और वह क्षेत्र विशे के आधार पर भाशा और शब्दावली को बदलते हैं तकनीकी शब्दावली का उसमें अधिक होता है इसलिए वह संग्षिप्त होती है तथ्य परक होती है इसमें कोई संशे शेश नहीं रहता विज्ञान की भाषा में हम सामाने और साहितिक भाषा से अलग प्रकार का एक तेवर एक आस्वाद वह देखते हैं और इसमें सार्व भावमिक्ता और वस्तुत है जो कथानक प्रधांता है वह भी शामिल रहती है वाक्य संदचना सरल स्पष्ट और कारे कारण संबंद पर आधारित होती है सूत्रों में संकेतों में प्रतीकों में चिन्नों आदी में या फार्मूला आदी में इसकी अभिव्यक्ती भी होती है कुल मिलाकर हम कह सकते हैं कि व जतन जानकारियों का उपलब्धियों का खोजों अनुसंदानों के विकास का अवसर प्रधान रहता है इसमें किसी प्रकार की रूडियों का किसी प्रकार की के अंदविश्वासों का किसी प्रकार की मान्यताओं का जैसे कभी-कभी हम कहते हैं कि हम ये मान सकते हैं तो विज्ञान की भाषा इस दृष्टी से बहुत तार्किक होती है और बारीक से बारीक अवधारना को भी वह बहुत सहजता और आसानी से व्यक्त करने में सक्षम हो जाती है तो कुल मिलाकर हम कह सकते हैं कि विज्ञान की भाषा का अपना एक वैशिष्ट है वह चाहे गनित के क्षेतर में हो वह चाहे भौतिक विज्ञान के क्षेतर में हो रसायन और जीव विज्ञान के क्षेतर में हो वह कृशी विज्ञान के क्षेतर में हो या किसी अन्य विज्ञान के क्षेतर में इन सब में भाषा अपने एक वैशिष्ट के साथ अनुशाशन विशेश को व् निश्चित रूप से स्पष्ट हुआ होगा फिर से नए विशय के साथ आपके सामने उपस्तित होंगे धन्यवाद नमस्कार